जय हिंद प्यारे दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं घन कैसे निकालें। आप लोगों को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक trick से ही पूरे एक से लेके सौ तक वर्गों के घन आराम से निकलेंगे। आप लोग बिल्कुल इस बात से निश्चित रहें कि एक से पचास तक के घन ऐसे निकलेंगे, जिसके बीच में एक आता है, जिसके पीछे आगे एक आता है, पीछे एक आता है, कि बाईस का कैसे निकालेंगे, पच्चीस का ऐसे निकालेंगे, ये ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग सीधे देखिए एक ही trick से, बस आप ध्यान से देखिए कि trick कैसी है और आप लोग ज़रूर बताएं trick लगेगी कैसे है। आप देखिए, हमें बारह का घन निकालना है। बारह का हम लोगों को एक लाइन खींचनी है, वन अनुपात दो इधर लिखना है, वन अनुपात दो इधर लिखना है, ठीक। अब वन का क्या करना है, घन करना है, तो वन का घन तो वन ही होगा। फिर इसका घन करेंगे तो आठ होगा। ये कितने, दो चौक आठ, तो चार बार यहाँ इसमें इसकी मल्टीपल कर देंगे। और यहाँ पे दो लिखा ऐसी रहने देंगे क्योंकि दो की एक से करेंगे तो दो ही आएगा, ठीक। इसका दो गुना करना है चार, इसका दो गुना करना है आठ। अब देखिए आप आठ ऐसी लिखा रहने देना है, आठ चार बारह का दो हासिल लगा एक, छः और एक सात और एक ऐसे लिखा रहने देना है। आप लोग कैलकुलेटर उठाइए, देखिए सत्रह अट्ठाईस बारह का घन है या। तो दोस्तों कैसे लग रही है trick? अब बारह का देख लिया, इसे हम लोग साफ कर देते हैं और हम लोग देखेंगे अब बाईस का। सबका टोटल ऐसे निकालना है, दो अनुपात दो इधर लिखना है, दो अनुपात दो इधर लिखना है, आठ कर देना है, आठ कर देना है, दो चौक आठ यहाँ पे कर देना है, दो चौक आठ यहीं पे कर देना है। घन लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, इसका दो गुना कर देना है, सोलह सोलह आठ ऐसे ही उतार दिया, आठ आठ का आठ, आठ सोलह आठ दिया, चौबीस का चार हासिल लगे दो, आठ तिया चौबीस और दो छब्बीस का छः हासिल लगे दो, ये आपका घन आ गया बाईस का। तो आप लोग किसी भी शब्द को उठा लीजिए, किसी भी ए टू जेड किसी भी संख्या को उठा लीजिए, किसी भी संख्या को आप, आप लोग देख लीजिए। पच्चीस का हम लोग कर लेते हैं, पच्चीस का घन कर लेते हैं। आप लोग प्रैक्टिस जितना कीजिएगा उतना मुझे करने में या समझाने में आप लोगों को देर लग रही है, बट आप लोग जब करेंगे आप चुटकियों में कर देंगे, मात्र पाँच सेकंड में आप cube निकालना सीखेंगे। Cube.
ठीक, दो अनुपात पाँच इधर लिख दिया, दो अनुपात पाँच यहाँ पे लिख दिया। अब क्या करना है, घन कर दिया इसका, आठ आ गया, एक सौ पच्चीस इसका घन कर दिया। ठीक, अब पच्चीस बार पच्चीस दूनी पचास, ये बात आप ठीक से समझें, पच्चीस पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, क्योंकि पाँच का घन एक सौ पच्चीस होता है। अब कितनी बार से हो रहा है, पच्चीस से, तो पच्चीस दूनी पचास यहाँ पे लिखेंगे हम। अब ये देखिए, दो की चार से गुणा करेंगे तो आठ आएगा ना, क्यों भी लिख रहे हैं। अब चार पंजे बीस, ठीक, दुगना करना है सौ और यहाँ पे अस्सी, घबराए नहीं, ये देखिए हम लोग कैसे करने वाले हैं। पाँच ऐसे लिखा रहने देंगे, संख्या एक ही लिखते हैं ना, हासिल आ जाएगा इधर। डेढ़ सौ और बारह, एक सौ बासठ का दो हासिल लगा सोलह, एक सौ बासठ हुआ ना, डेढ़ सौ और बारह, सौ पचास और बारह, इधर हासिल ले लिया सोलह, अस्सी और बीस, सॉरी यहाँ पे दुगना चालीस आएगा इसका, साठ और सोलह छिहत्तर का छः हासिल लगे सात, और सात और अब सात यहाँ पे जोड़ देंगे इसमें आठ में, सात और आठ पंद्रह, तो ये इसका वर्ग घन आ गया। ठीक, अब आप लोग देख लीजिए, बोलेंगे कि सर आप तो हल्के हल्के करा रहे हैं, भारी कर लेते हैं। आप चौवन का cube देख लें, सब एक ही trick से होगी, कोई आपको trick चेंज नहीं करनी है एक से निन्यानवे तक, और कोई ऐसा कोई वो नहीं करना है, आपको बहुत आराम से इसी ही trick से करनी है। ठीक, क्या करना है, फाइव अनुपात चार, फाइव अनुपात फाइव, ठीक, ये लिख लिया हमने, पाँच अनुपात चार, पाँच अनुपात चार, एक सौ पच्चीस, एक चार चौक सोलह चौक चौंसठ। अब कितना हो रहा है, सोलह पंजे अस्सी, क्योंकि सोलह चौका चौंसठ हो रहा है, और एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ। अब इनका दो गुना करेंगे तो ये दो सौ आ जाएगा, इसका दो गुना करेंगे एक सौ साठ आ जाएगा। और फिर क्या करना है, हमें जोड़ देना है। क्या करना है, जोड़ देना है। चौंसठ से चार ले लिया हमने। अब एक सौ साठ और अस्सी कितना हो गया, दो सौ चालीस और छः छियालीस, दो सौ चालीस और छः छियालीस, हासिल लगा चौबीस। अब चौबीस यहाँ पे रख देंगे हम लोग, चौबीस चार ऐसी उतार देंगे हम लोग, है ना। और बाईस नहीं, तीन सौ, तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस आ रहा है तो बत्तीस हासिल जाएगा। और बत्तीस अब इसमें हम ऐड कर देंगे सात, और ये बत्तीस ऐड कर रहे हैं हम लोग पाँच और एक। आप लोग कैलकुलेटर उठा के देखिए कि चौवन का वर्ग, वो सॉरी घन यही है या नहीं। एक ही trick से होगी मात्र, ठीक है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और जिनको मैथ नहीं आता उनको शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएं trick कैसी लग रही है। पहले पिछली वाली वर्गमूल और वर्ग कैसे निकालें, ये वीडियो हमारे चैनल पे पहले डाली हुई है कुछ दिन पहले, और ये अब घन की आ गई और अब आने वाली है घनमूल कैसे निकालें। ये तो थी घन कैसे निकालें। आप लोगों को ये trick कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।